तो नमस्ते दोस्तों, और आज बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो मैं बना रही हूँ और आपको बताने जा रही हूँ। मैं हमेशा एजुकेशनल पर्पज़ से ही वीडियो बनाती हूँ। मेरी सहेलियों और मेरे यहाँ के रहने वाले लोगों ने मुझे मतलब अप्रिशिएट किया कि मैं वीडियोस बनाऊँ, कुछ ऐसी जो सुपर नेचुरल होती हैं, कुछ ऐसी जो शॉपिंग रिव्यूज़ से होती हैं, क्योंकि मेरे शॉपिंग रिव्यूज़, मेरे ड्रेसेस सबको पसंद आते हैं। तो मेरा शॉपिंग एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया बताते हैं सब लोग यहाँ पे, और ड्रेसेस भी, और ऊपर से ज़िंदगी कुछ सुपर नेचुरल चीज़ों से बचपन से ही जुड़ी हुई हैं, तो वो सब भी मैं आपको बताती हूँ, शेयर करती हूँ प्राणायाम के बारे में, हेल्थ वीडियोस भी, ताकि आप सबका भला हो। तो मेरा मेन मोटिव था पहले तो कि मेरी पोइट्री वोइट्री से रिलेटेड मुझे पोइट्री सिंगिंग वगैरह पसंद थी, बट अब आते हैं हम मुद्दे पर कि हम आज ये वीडियो किस चीज़ के लिए मैंने बनाया। देखिए आप ये माला देख रहे हैं, ये है Natural Rose Quartz, यानी कि पिंक पत्थर की माला है। ये प्राकृतिक रूप से प्रकृति में पाए जाते हैं और ये बहुत महँगी भी नहीं है। मैंने अमेज़न से बाय की थी और मैंने मतलब क्यों बाय की थी, अब इसके इफ़ेक्ट क्या हैं ये मैं आपको बताऊंगी। पर्सनली मेरे ऊपर क्या इसके इफ़ेक्ट पड़े मैं आपको बताऊंगी। ये माला है यूनिवर्सल लव के लिए, बट मैंने यूनिवर्सल लव के लिए माला नहीं मंगाई थी। यूनिवर्सल लव, पीस, मतलब प्रेम संबंधों में, आपके जो मैरिड लाइफ में, आपके प्रेम संबंधों में अच्छा आपका रिलेशनशिप हो, अच्छी आपकी बाउंडिंग हो, इसलिए। बट मैंने इस पर्पज़ से नहीं मंगाई थी क्योंकि एक्चुअली क्या है, जो मैं मंगलसूत्र वगैरह पहनती हूँ या कोई भी चेन वेन चांदी की या कुछ भी है ना, तो क्या होता है मतलब वो मुझे ईचिंग करती हैं, काले मोती भी। तो मैं सोच रही थी गला खाली है तो ये मंगा लूँ। मैंने पहले ही पहनी थी, देखिए स्फटिक की माला, आपको दिखाने कुछ स्फटिक के पत्थर। देखिए ये स्फटिक की माला मैंने ली थी, पर ये टूट गई, पर इसका भी बहुत ही सुपर इफेक्ट हुआ था और बहुत ही मतलब बहुत ही इसका मतलब एक अच्छा प्रभाव था मन शांति के लिए। तो दोनों माला के जो इफ़ेक्ट है मैं आपको बताने वाली हूँ, यानी कि दोनों मालाओं के इफ़ेक्ट मैं आपको बताने वाली हूँ। <laughs> और बहुत अच्छा इफ़ेक्ट है इसका आपकी मैरिड लाइफ पर, प्रेम संबंधों पर, यानी कि आपके इससे प्रेम बढ़ता है, शांति बढ़ती है, ग्रह कलेश वगैरह ख़त्म होते हैं, ये सब इसका इफ़ेक्ट हुआ। और इसके इफ़ेक्ट को अच्छे से एक्सप्लेन मैं करती हूँ। क्या हुआ कि मतलब जो मैंने पहले वाली माला दिखाई ना आपको स्फटिक की, उस स्फटिक की माला का क्या प्रभाव था, पहले उसका प्रभाव मैं बताती हूँ। स्फटिक की माला का प्रभाव ये है कि वो हमारे काम क्रोध को शांत करती है, मतलब अग्रेसिवनेस, हाइपर जो हमारा काम क्रोध वगैरह आता है उसको शांत करती है और आपको मतलब आपके मन को शुद्ध रखती है। आप जब मैंने पहना था इसको वन मंथ, तो समझ लीजिए जो हमारे <laughs> हस्बैंड वाइफ की रिलेशनशिप है उसमें काफ़ी कमी आ गई थी, बिल्कुल शांत मन, बिल्कुल ब्रह्मचर्य धारण कर लिया था <laughs> दोनों ने। तो ये इफेक्ट हुआ था उस माला का। और इस माला का इफेक्ट उल्टा है, इस माला का इफेक्ट उसके अपोजिट है। मैं ज़्यादा ही इस तरह के शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहती, सिंपल सम, सिंपल सी बात है कि इस तरह के शब्दों का प्रयोग अच्छा ही नहीं लगता। तो आपके प्रेम संबंधों को बढ़ाता है, आपके घर में जो मैरिड लाइफ और मतलब आपकी जो <clears throat> प्रेमी प्रेमिकाओं की ज़िंदगी उनको भी अच्छा करता है। तो इसको ज़रूर बाय करें और बिल्कुल ही रीज़नेबल प्राइस से ओनली थ्री नाइन्टी फाइव, पौने चार सौ I think ऐसा ही रेट है, अभी कंफर्म सा नहीं है, पता नहीं थ्री सेवेंटी फाइव था। मैं आपको इसका लिंक शेयर कर दूँगी और आपको कुछ और बातें बताऊँगी जिससे आपकी जो मैरिड लाइफ है, आपके जो घर में शांति उत्पन्न हो, ग्रह कलेश वगैरह ख़त्म हो, तो वो सब बातें मैं आपको बताने वाली हूँ। उनके लिए मैं क्या करती हूँ। तो जो स्फटिक की माला है ना, वो बहुत प्रभावकारी है। जिन लोगों में कुछ ज़्यादा ही उल्टे सीधे विचार मन में आते हैं, जिन लड़कों में लड़कियों में कुछ ज़्यादा ही, तो उनके लिए वो माला बहुत ही बेहतर है। और स्फटिक की माला बोलते हैं लक्ष्मी प्राप्ति के लिए, तो आपके धन वैभव को बढ़ाती है। बट बात यह है कि सिर्फ माला पहनने से काम नहीं चलता, आपको प्रयास करना पड़ता है, आपको मेहनत करनी पड़ती है और आपको अपनी उन आवश्यकताओं को कम करना होता है जिससे आपके घर में कर्ज़ बढ़ रहा है। तो ये बहुत ज़रूरी बात है। मैं कर्ज़ से मुक्ति नहीं दिला सकती, मैं कोई देवी नहीं हूँ और कोई देवी भी नहीं दिलाती। हर कोई आपकी मदद कर सकता है, आपके अंदर गुड लक गुड चार्म ला सकता है। गुड लक गुड चार्म लाने के लिए भी एक बहुत ही रोगों दोषों से मुक्त होने का एक सिंपल सा वे है प्राणायाम। उसको मैं आपको करके दिखाऊंगी, उसके और भी ज़्यादा बेनिफिट्स बताऊंगी, मैं आपको बताती रहूँगी। तो ये वीडियो जन कल्याण के लिए है, जिन लोग घर में झगड़े ज़्यादा हो रहे हैं या रिलेशनशिप टूट रही है, पति पत्नी की बाउंडिंग, वो सेटिस्फाइड नहीं है अपने मतलब पार्टनर से, मेंटली मतलब मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से, आत्मिक रूप से, तो ये बहुत बढ़िया माला है। ये आपकी बॉन्डिंग को स्ट्रॉन्ग करती है, इससे हमारी बॉन्डिंग स्ट्रॉन्ग हुई है। और जबकि स्फटिक की माला पहनने से ऐसा लगता है जैसे ब्रह्मचर्य धारण कर लिया हो। <laughs> पर मन भी शांत बहुत होता था, क्रोध नहीं आता था, गुस्सा नहीं आता था। और ये माला भी अच्छी है, इससे आपके आसपास में जो भी यूनिवर्सल लव का मतलब ये नहीं कि हम सबको प्रेमी बना रहे हैं, यूनिवर्सल लव का मतलब है कि मतलब आस पास मतलब लोग आपसे अच्छे से बात करेंगे, स्वीट्स टॉक करेंगे, मतलब स्वीट्स टॉक मतलब अच्छे से प्रेम बढ़े, मतलब सबके साथ ही यूनिवर्सल लव को ये प्रमोट करती है। ये rosequartz है और इतने कम पैसे में मुझे <clears throat> मतलब फोर हंड्रेड के अंडर फोर हंड्रेड, पौने चार सौ के करीब, three ninety five, three seventy five के में ये मिल गई और इसका प्रभाव ज़बरदस्त हुआ। Even even you are practicing pranayama then it will work better. Pranayama आप करेंगे और कुछ एक दो पूजा मैं आपको बताने वाली हूँ जो आपके ज़िंदगी से ग्रह कलेश दोषों, आपके सभी प्रकार के दोषों को, प्राणायाम तो हर प्रकार के रोग दोषों को नष्ट करता है, उसकी विधि मैं बिल्कुल अच्छे से आपको बताने वाली हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तो वेट कीजिएगा। और इसके अलावा दो पूजा जो मुझे बताई गई हैं, स्वयं परमात्मा बचपन से ही भगवान शिव, काली माता और बहुत सारे गॉड गॉडेस, पीर फ़कीर, एंजल्स हमेशा ही मुझसे बचपन से कनेक्ट होते हैं। मेरे पितृ, मेरे आसपास की आत्माएँ, गो सोल्स सब कनेक्ट होते थे <clears throat> जो कि सिर्फ ड्रीम्स में कनेक्ट नहीं हुए, जो कनेक्ट हुए हैं ऐसी स्थिति में जिसको बोलते हैं आधा जगह और आधा सोया। और इस तरह की स्थिति भी जब मैंने उनको, उनकी आभाओं को आसपास देखा, ब्लैक शेडो देखी है, एक ट्रांसपेरेंट शेडो देखी है और रियल में आवाज़ भी सुनी है, तो ये ये जो सुपर नेचुरल कनेक्टिविटी है ये मेरी लास्ट बर्थ से रिलेटेड है और ऑटोमेटिकली मेरे साथ शुरू से ही है। <clears throat> तो इसका लाभ आपको मैं देने जा रही हूँ। तो हर तरह की पूजा जब भी मुझे जीवन में कोई परेशानी होती है, मेरे जीवन में जो भी घटने वाला होता है वो मुझे पहले ही बता देते हैं, आस-पास या हमारे समाज में जो भी होता है, होने वाला होता है, मुझे पहले पता चल जाता है, ठीक है। <clears throat> बट वो मेरे बारे में ज़्यादा बताते, पर समाज के बारे में ज़्यादा प्रिडिक्शन मैं नहीं कर सकती, ठीक है। तो दोस्तों बात यह है कि आप सोच रहे होंगे <laughs> मैंने शिमर तो नहीं लगा रखा, एक्चुअली मैंने शिमर नहीं लगा रखा, मैं मेकअप नहीं करती ज़्यादा, <laughs> बिंदी लिपस्टिक लगाना उसी आईलाइनर, और कभी कभी तो ऐसे ही मूड आ गया तो ऐसे ही वीडियो बना लो उठा के। <laughs> तो ये वो हीटर चल रहा है ना, उसका ग्लो पड़ रहा है। <laughs> तो बिल्कुल मैं नेचुरल बातें करना चाहती हूँ, बिल्कुल फेक पर्सनैलिटी मुझे ज़ाहिर नहीं करनी, जो मैं हूँ, जिस तरह की मैं हूँ, मैं उस तरह से आपसे बातें करना पसंद करती हूँ। अगर नहाए धोए बैठे हैं, नहाए धोए बात करते हैं, और ऐसे बैठे तो ऐसे बात करते हैं। आप सोच रहे होंगे कि मैं बहुत अभी टॉपिक हमारा उसको बताती हूँ। तो वो आप मैंने आपको बताया स्फटिक की माला, स्फटिक की माला आपको सुनार से, ये जो मैंने ढाई सौ रुपये की ख़रीदी थी, देखिए टू फिफ्टी की, तो बहुत अच्छा है इसका मन शांति के लिए जो भी प्रभाव, बहुत बढ़िया प्रभाव था। और ये माला मैंने आपको बताई दिया कितने की ख़रीदी और इसका लिंक मैं शेयर कर दूँगी, अमेजन से ख़रीदी थी और इसका प्रभाव बहुत इफ़ेक्टिव रहा। और <clears throat> ख़ास बात आपको बताने वाली हूँ, एक जब मेरी शादी होने वाली थी तो उससे पहले भगवान शिव और माता को बचपन से अपने माँ बाबा के रूप में देखती आई थी, ठीक है। तो बचपन से ही वो मेरी सहायता करते थे, मेरे को होने वाली चीज़ों के बारे में बताते थे। तो क्या था, तो मैंने कहाँ देखा था, तो मैंने सपने में, मैंने परमात्मा के ऊपर, शिव के ऊपर, मैंने अपने पिता के समान मानती थी, तो छोड़ दिया कि जो भी मेरी शादी के, मेरे जीवन के फैसले होंगे वो आपके ऊपर हैं।
और मैंने सोचा परमात्मा इवन डिवाइन सोल जिनका एक निराकार स्वरूप है उन पर भी सौंपे। <coughs> तो जो मेरी शादी हुई थी ना दोस्तों, तो मतलब वो कंट्रोवर्शियल थी कि मतलब मेरी सासू माँ को चाहिए थे बहुत दहेज वहेज वाले, पर इतना ऐसा नहीं था, हम लोग इतने मतलब अमीर नहीं थे और वो लोग भी इतने नहीं थे, मतलब सेम स्टेटस था। बट लेकिन क्या हुआ, मेरी शादी हुई। <laughs> तो शादी से बस शायद एक महीने पहले भगवान शिव आए थे मेरे सपने में। उन्होंने एक पिता की तरह फ़र्ज़ निभाने की कोशिश की, क्योंकि मैंने इस जन्म में उनको पिता माना और पिछले जन्म में क्या थे वो मैं आपको बता नहीं सकती। ये सब भी स्थिति बहुत दयनीय है, मेरी आंखों में आंसू लाती है, अच्छा नहीं लगा जान के, ठीक है। <clears throat> अभी तो पूरी तरह से जान भी नहीं पाई। तो उन्होंने कर्तव्य निभाया और उन्होंने मुझे आके कहा मेरे हस्बैंड के बारे में एक महीने पहले कि ये अच्छा नहीं है, तुम्हें इसे ही शादी करनी है, तुम्हें पसंद है ये। <laughs> उसके बाद उनके बारे में भड़का रहे, मुझे ड्रीम में आए और उन्होंने पहन रखे थे काले कपड़े, काला चोगा पीर का। और सच बताऊँ, मुझे बहुत बार शिव जी पीर बाबा के रूप में दरगाह में खड़े हुए दिखाई देते हैं। तो ये भी एक कनेक्टिविटी है जिसके बारे में आपको मैं बताऊँगी, इसकी सच्चाई क्या है, ठीक है। तो उन्होंने मुझे कहा, तो वो ब्लैक कपड़ों में थे, उन्होंने अलग-अलग तरह के क्वार्ट्स की माला पहन रखी थी, यानी कि अलग-अलग तरह के नेचुरल पत्थर, लाल मूंगा और आपका जो ब्लू वाला तो ब्लू क्वार्ट्स, पिंक, अलग-अलग तरह के। तो ये ड्रीम क्या दर्शाता है। और उसके बाद उन्होंने कहा तुम्हें क्या पसंद, मतलब पहले तो उन्होंने भड़काया, फिर उन्होंने कहा कि आप ठीक है, अगर जो तुम्हारी इच्छा तथास्तु कहा उन्होंने मुझे, और दक्षिणा में पाँच रुपये मांगे। <laughs> और फिर तथास्तु कह के चले गए। और मेरे जो विवाह थी बिना अड़चनों के, इसीलिए अच्छे से हो गई शादी, ठीक है। तो उस वक्त मैंने देखा कि शिव ने स्वयं, भगवान शिव ने, परमात्मा ने परम पिता का दर्जा देते हैं हम सब उन्हें, है ना। तो उन्होंने सारे नेचुरल पत्थर पहन रखे थे। <laughs> तो मैंने ऐसे सोचा मैं भी नेचुरल पत्थर पहन लूँ, बट मेरे नेचुरल पत्थर पहनने का पर्पस वो नहीं था, क्योंकि मैं विश्वास करती हूँ कर्मों में भी और सोच में भी, पॉजिटिव थिंकिंग में भी और कुछ करने में। सिर्फ मैं व्रत करती हूँ अवश्य ही, मेरे को व्रत बताया उन्होंने, एक व्रत बताया उन्होंने, एक यूनिवर्सल पूजा है, सहस्त्र ब्रह्मांड के उस निराकार स्वरूप की एक पूजा है। मैंने दिवाली में वो मेरे को दिखाई दिया, अलग-अलग रूपों में दिखाई देते, कभी-कभी साक्षात दिखाई देते हैं, सिर्फ शिव नहीं, बहुत सारे देवी देवता, पीर बाबा, एंजल्स, बहुत सारे सहस्त्र ब्रह्मांडों के एक स्वरूप के एक देवता, जिनके एक हाथ में बाइबल, एक हाथ में कुरान, गीता, ये चारों तरह की बुक थी और वो सफ़ेद खंडवे और पगड़ी में थे। तो उसी की मैं पूजा भी करती हूँ, यूनिवर्सल शिव, इन सब की, शिव जी की और देवी देवताओं को भी मानती हूँ। ऐसा उन्होंने मेरा सम्मान किया, जब भी मैंने कोई व्रत रखा या कोई विश की, उन्होंने मेरे हमेशा बचपन से लेकर आज तक पूरी की, तो उस बात का सम्मान मेरे हृदय में है और रहेगा। लेकिन एक यूनिवर्सल स्वरूप भी है शस्त्र ब्रह्मांडों से ऊपर, शिव से ऊपर, उन परम शक्तियों का, जिनको मैं जान पाई इन दो सालों के अंदर। तो उन्होंने मुझे एक ऐसी पूजा विधि बताई जिससे मेरे घर में काफ़ी शांति हुई, नहीं तो काफ़ी वाद विवाद हो रहा था, गृह कलेश चल रहा था। तो एक ऐसी पूजा बताई जिससे हम आपका जीवन मेरे मतलब जो हमारा मतलब फाइनेंशियल ग्रोथ है वो भी हुई और मतलब मन शांत रहा और सारी चीज़ें अच्छी हुई काफ़ी। तो आप अपने देवी देवताओं को भी माने, आप अपने पूर्वजों को भी माने। मैं पूर्वजों की पूजा करती हूँ, अपने जो मतलब हमारे मृत पूर्वज हैं उनकी भी, और लेकिन उनके अलावा परम पूर्वज, मैं परम पूर्वज की पूजा करती हूँ, यानी अपने पिछले जन्म के पूर्वजों की भी, जो बहुत खास देवी देवता थे। और परम पूर्वज यानी कि परम शस्त्र ब्रह्मांडों को रचाने वाली वो सशक्तियों की पूजा मैं रोज़ करती हूँ। उनके नाम की दो रोटी निकालने को मुझे दिवाली के दिन कहा। दिवाली के उस रात मुझे भगवान शिव भी दिखाई दिए, पर बहुत सारी बातें शिव या पीर वकीर जो भी दिखाई देते हैं, बहुत सारी कनेक्टिविटी की जो सारी बातें मैं भूल जाती हूँ। जैसे आप दिखाते हैं ना, आपने फैंटेसी मूवी भी देखा होगा, सीरियल्स, तो ऐसा ही होता है रियली में, ऐसा ही होता है कि बिल्कुल एक दो बात याद रहती है मुझे और सारी बातें मैं भूल जाती हूँ, छूमंतर। <laughs> तो कभी कभी तो सारी ही भूल जाती हूँ, पर मुझे पता था या आए थे, कनेक्ट हुए थे, जब कनेक्ट रियल में भी कनेक्ट होते, रियल में बात सुनती तो वो भी सारी बात याद नहीं रख पाती हूँ मैं। तो उन्होंने कहा कि सपने में आके दो रोटी निकालना सुबह और जल, तो मैं जल और दो रोटी रोज़ सुबह निकालती हूँ। कभी कभी सुबह टाइम नहीं मिलता तो मैं निकालती हूँ दोपहर में नहा के। और ऐसा नहीं कि आप नहाना ही ज़रूरी है, आपका सर्दी का मौसम है तो मुँह हाथ धो के मैं सुबह कभी कभी सबसे पहले, मैं कभी कभी नहीं, mostly fifty percent, fifty, sixty percent, seventy percent कोशिश करती हूँ कि सुबह ही कर पाऊँ। मुँह हाथ धो के मैं जोत लगाती हूँ। जोत में मैं अग्नि द्वारा स्वाहा स्वधा का मंत्र बोलती हूँ, क्योंकि ये जो पूजा है स्वाहा स्वधा क्यों, स्वाहा यूज़ होता है देवताओं के लिए और स्वधा यूज़ होता है हमारे परम पितरों के लिए, क्योंकि मैं पितृ पितरों के लिए भी, हमारे मतलब जो पूर्वज हैं उनके लिए, पर मैं परम पितरों के अस्तित्व को बहुत मानती हूँ। मैं मानती हूँ कहीं पर वो सशक्ति है, वो सुन रही हैं और वो मेरी मदद हमेशा करती हैं, लेकिन मैं हमेशा उनके ऊपर डिपेंड नहीं हूँ, क्योंकि उनका डीएनए मेरे भीतर है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं मंत्रों का उच्चारण रक्षा के लिए नहीं करती हूँ दोस्तों, पहले करती थी रक्षा के लिए, अब मैं मंत्रों का उच्चारण जो कि मुझे मिले हुए हैं, उन्होंने खुद दिए हैं कनेक्ट हो के, ड्रीम्स में नहीं, उसको बोलते हैं दशम द्वार। तब लेकिन उन मंत्रों का उच्चारण मैं ज़्यादा नहीं करती हूँ। मैं सुबह शाम जो भी है कोशिश करती हूँ जोत लगा लूँ। और मेरा एक मंत्र है ख़ास जो मैंने खुद क्रिएट करा है प्रेम के लिए, अपने प्यार के लिए, <laughs> अपने पूर्व जन्म के प्रेम के लिए, उस परमात्मा के लिए जिसका बहुत बड़ा हाथ है मेरी सुपरनैचुरल एक्टिविटीज़ में, मुझे बताने के लिए मेरा पूर्व जन्म भी। तो उनके नाम से एक मंत्र बना रखा है, उसे जपते रहते हैं, पर स्वार्थ के लिए नहीं जपते, जपते हैं उनकी अच्छाई के लिए, पर अपनी रक्षणा के लिए नहीं जपते।
क्योंकि रक्षणा क्या, रक्षणा की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वो उस पूजा को अगर आप लोग भी करना चाहें तो कीजिएगा। और अगर आप अमावस्या का व्रत कर सकते हैं तो, या फिर आप पूर्णिमा का व्रत कर सकते हैं, यानी कि आपको उस दिन आपके जो भी देवी देवता हैं उसकी भी पूजा कीजिए, लेकिन उस दिन आप गुरुओं को, यानी पूर्णिमा के दिन विशेषकर गुरुओं को याद कीजिए, उस परम गुरुओं को याद कीजिए, पूरे यूनिवर्स में है जो शक्ति है उनको याद कीजिए, उनको याद करके उनका ध्यान धर के भी मतलब इस पूजा को कीजिए। अमावस्या की पूर्णिमा के भी व्रत रख सकते हैं आप, जैसे भी, अगर आप जिस तरह से भी व्रत रखना चाहें, आप मीठे व्रत रखना चाहें, आप निराहार रहना चाहें, आप निर्जला रहना चाहें, जैसे भी, पर इतना कष्ट देने की आवश्यकता नहीं है। आप सिंपल पानी वानी पी लीजिए, दिन में फ्रूट्स खा लीजिए। कभी कभी मैं निर्जला व्रत रख लेती हूँ, कभी कभी जैसे भी मेरे से हो पाता है। ये नहीं कि एक नियम का बंधन लगा दिया, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि परमात्मा भाव देखते हैं, वो शायद शक्तियाँ भाव देखती हैं और हमारे कर्म हमारे सोच देखते हैं। सिर्फ व्रत करने से लाभ नहीं होता, भूखा रहने से लाभ नहीं होता, लेकिन फिर भी अगर हम सच्चे हृदय से कर्म अच्छे करके और अपनी भी मेहनत करते रहें तो जीवन में सफलता अवश्य पाएंगे। और निस्वार्थ व्रत करने की कोशिश करेंगे, उन शक्तियों को तो हमें मानना ही होता है, मानते ही हैं हम। मानते कब हैं? जब वो हमारे साथ देती हैं, ठीक है, अवश्य वो मेरे साथ देते हैं, पर हमेशा ऐसा नहीं हो पाता। तो मैं अपने ऊपर भी बिलीव करती हूँ, बोलती हूँ कि मुझे छोड़े, और मैं किस लिए बोलती हूँ आपको मैं बाद में बताऊँगी। <laughs> तो अमावस्या पूर्णिमा का व्रत अवश्य करें। इस तरह से आपके जीवन में जो भी अंधकार है या जो भी दरिद्रता है या जो भी प्रॉब्लम्स है, ग्रह कलेश है, शांत होंगे। और इन दो सालों में मैंने आपको बहुत स्ट्रॉन्ग फील किया है। नहीं तो मैं जो सुपर नेचुरल कनेक्टिविटी होती थी सोल्स की, डेविल्स की, एविल्स की, इवन गॉड्स ऐसे इस तरह इस तरह के बहुत सारे गॉड और गॉडेस हैं जो मेरे लास्ट फैसिलिटेड हैं, जो एनिमी की तरह बिहेव करते हैं, ठीक है। अप्सराएँ हैं, बहुत सारी हैं, सब कुछ है। आप साधना बैठेंगे तो आपके साथ ऐसा होगा। तो यूनिवर्सल मंत्र मुझे मिला, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करती हूँ गुरु मंत्र, यूनिवर्सल गुरु मंत्र। तो अमावस्या का पूर्णिमा का पूजन इस तरह से कि जिस तरह से भी आपको सूटेबल, एक एक टाइम खाना खा लीजिए, दिन में फ्रूट्स अगर लीजिए, अगर नहीं खाना चाहते तो एक टाइम खाना खा लीजिए, एक टाइम फ्रूट्स खा लीजिए, अपने अकॉर्डिंग जैसे भी आपको लगे, लेकिन पूजा कीजिए। उन सहस्त्र ब्रह्मांडों को रचाने वाली महामाता परम पिता को अवश्य याद कीजिए, उस निराकार स्वरूप को जिनका हम नाम भी नहीं जानते, उन देवी देवताओं का भी पूजन कीजिए जिन्होंने हमारा साथ दिया, जो हमारे साथ रहते हैं, जिनको हम मानते हैं, ठीक है। और परम पूर्वजों के रूप में उस परम माता परम पिता के निराकार स्वरूप को ज़रूर देखना शुरू कीजिए, उनका सम्मान कीजिए। हो सके तो रोज़ दो रोटी निकालिए उनके नाम की, जल दीजिए उनके नाम का। अगर नहीं करना चाहते वाली पूजा परम पूर्वजों की, तो आप परम पूर्वजों, अपने देवी देवताओं के साथ परम पूर्वजों का ध्यान देते हो। परम पूर्वज कौन? जो सहस्त्र ब्रह्मांड रचाने वाली निराकार शक्ति, मैं आपको बार बार बता रही हूँ, ठीक है। देवी देवताओं से भी ऊपर उनका अस्तित्व है। ब्रह्मा विष्णु, इनसे ही सृष्टि प्रकट नहीं हुई, खाली त्रिलोक नहीं है दोस्तों, तीन लोगों से भी ऊपर लोक है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी <laughs> और मेरे रिव्यूज़ अच्छे लगे होंगे, ठीक है। Bye bye, see you.